बिहार में इफ्तार की दावत के बहाने सियासत लगातार चारी है पुर्व सीयम जीतनराम माजी के इफ्तार पार्टी में जब सीयम नितीश कुमार पहुँचे तो उन्होंने आगे बढ़कर माजी को गले लगा लिया जौरान माजी ने भी आगे बढ़कर सीम नितीश कमार को टोपी पहनाई गरतलब है कि डविवार को जेगीउ की इफ्तार पार्टी में जीतनराम माजी अचानक पहुँच गए थे पटना के हज भवन में आयोजेत इफ्तार पार्टी में जैसे ही माजी पहुचे सीम नितीश कमार ने गर्म जोशी से हाथ मिलाया और उनका स्वागत किया लंबे अर्से बाद दोनों नेताओं के संदाद में हुई मुलाकात के राजनितिक मायने निकाले जाने लगे इसके बाद आज की मुलाकात भी इस्तियासी कहानी को ट्विस्ट दे रही है बतादे कि केंद्री मंत्री परिशद विवात को लेकर बिहार का राजनितिक घटना कम तेजी से बदल रहा है न सिर्फ सलसिले वार तरीके से बयान आ रहे हैं बलकि मुलाकातों का सलसिला भी शुरू हो गया है इस क्रम में दो दिनों के भीतर माजी और नितीस की दो वार मुलाकात को लेकर अटकलों को हवा मिल रही है बता दे कि माजी के आवास 12 M.10 रोड पर आयूजित इफ्तार में बिरोधी दलों के कई नेताओं ने शुरकत की इनमें बिहार की फुर्व सीम राबडी देवी और लालो यादब के बेटे थेज पुताप यादब भी शामिल रहे हलाकि सीम नितीश के आने से पहले ही राबडी निकल गई हलाकि बाद में मीडिया से बात करते हुए उन्होंने सीम नितीश के महागटवंदन में वापसी पर सकारात्मक रुख दिखाया और कहा कि नितीश कुमार का आना गठवंदन तै करेगा माजिके इफ्तार दावत के दौरान विधान सभा अध्यक्ष विजय चौधरी, कॉंग्रिस अध्यक्ष मदन मोहंचा, पूर्व अध्यक्ष कौकब कादरी, आरजेडी के भाई विरेद्र शिवानन तिवारी, पूर्व विधान सभा अध्यक्ष उदै नारायन चौधरी और बिहार में आने वाले सियास्यत में बड़े उलटफेर का संकेट माना जारा है।